जय हिंद दोस्तों, आपको मैं दिखा रहा हूँ Railway Group D का लाइव फिजिकल। ये देखिए बीस पैंतीस किलोग्राम बोरी उठा के सभी बच्चे अपने कंधे पे रखे हुए हैं और पूरा 100 मीटर के डिस्टेंस जिसको दो मिनट में तय करना है, ये सभी बच्चे तय करते हुए। ये इलाहाबाद से आपको लाइव वीडियो दिखाया जा रहा है, इलाहाबाद ग्राउंड का वीडियो है ये जो फिजिकल हो रहा है। देखिए सभी बच्चे पहुंचते हुए और ये बोरी एक जगह एकत्र की जा रही है। सभी ज़्यादातर बच्चे सभी पास हो जाते हैं। बस क्या होता है कि आपको जब बोरी उठानी है, देखिए नॉर्मल बोरी है बिल्कुल, और जैसी प्रैक्टिस इस ग्राउंड पे आपको कराई गई थी Kanpur Defence Physical Academy पे, बिल्कुल सेम वही बोरियां हैं। और बहुत ही आराम से पैदल चलना है आपको, स्टेमिना अपना ब्रीथ करके रखना है। ये नहीं करना है कि पूरा आप तेज भाग के जाएं, क्योंकि 100 मीटर आराम से आप पैदल चलिए, बस उठा के केवल रख दीजिए। इसके बाद ही आपकी एक किलोमीटर की रेस कराई जाएगी। चेस्ट नंबर देखिए सभी ने पहना हुआ है और पैरों में भी आपके चिप बांध दी गई है। मैट पड़ी है और मैट पे जब आप पैर रखेंगे तभी आपका टाइम स्टार्ट होगा, उसके पहले टाइम आपका स्टार्ट नहीं होता है। ढाई सौ मीटर का ये ट्रैक है पूरा और सत्तर से पचहत्तर बच्चों को दौड़ाया जा रहा है। करीब दस से बारह बैच बन रहे हैं डेली पर डे के। अभी मैं यहाँ पूरा फिनिश हो जाए बैच, इसके बाद मैं कैमरा बैक करके वहाँ दिखाऊँगा मूव करके। ये देखिए पूरा, ये यहाँ से चेस्ट नंबर पहन के ही सभी जाते हुए और यहाँ से बैच स्टार्ट हो चुका है। अब इस वाले बैच को वहाँ बैठा दिया जाएगा। ये देखिए गो हो चुका है और ये चिप पड़ी हुई है। चिप पे जैसे जैसे आप पैर रखते जाएंगे उसी तरह आपकी टाइमिंग को काउंट किया जा रहा है। थोड़ा वो अंदर क्योंकि वॉच भी नहीं ले जाने देते हैं, पर अगर आप ले जाना चाहते हैं तो चुपचाप ले जाइए। जब अंदर पहुंच जाती है तो मना नहीं करते हैं, लेकिन कोशिश करिएगा ना ही लेके जाएं। ज़्यादा से ज़्यादा नौ से दस लड़के ही फेल हो रहे हैं, इससे ज़्यादा फेल नहीं हो रहे हैं। जिन्होंने प्रैक्टिस ही नहीं की वही फेल होगा। मैंने जितने बैच देखे हैं तो किसी में दस, पंद्रह, बीस, इससे ज़्यादा किसी बैच में फेल नहीं हुआ है बच्चा। अगर आपने मेहनत की है तो आप ज़रूर पास हो जाएंगे, आपने अगर रनिंग की है। बस आपको स्टेप पे चलते रहना है, रुकना नहीं है। जो बंदा रुक जाता है वही केवल फेल होता है। देखिए पहला चक्कर पूरा होकर दूसरा शुरू हो चुका है और पैर पे पैर फेंकते रहना है। बस ये नहीं करना है कि आपको थकान लगी तो आपने सोचा अरे मैं छोड़ दूं, छोड़, जिसने ये छोड़ लिया ना वो फेल हो जाएगा, क्योंकि बार बार एग्जाम नहीं निकलते हैं, तीन तीन चार चार साल में ये भर्तियां आती हैं तब जाके पूरी होती हैं। दूसरा चक्कर चल रहा है, ये आपको दिखा रहे हैं पूरा। अब देखिए ये बच्चे जैसे पीछे रह जाते हैं, यही लोग फेल होते हैं। ये देखिए यहाँ पे सब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बना हुआ है पूरा। यहाँ एडमिट कार्ड आपका चेक होता है और चेक होने के बाद यहीं से फिर आपको आगे की प्रक्रिया के लिए बढ़ाया जाता है। ये देखिए पूरे हैं, थंब यहीं पे लग रहा है पूरा। यहाँ पूरा अपना कंप्लीट कराने के बाद ही आपको चेस्ट नंबर पहनाया जाएगा और पैरों में आपके चिप को बांधा जाता है। इसके बाद आपकी 100 मीटर का कराया जाएगा और 100 मीटर के बाद ही आपकी ये एक किलोमीटर की रेस हो रही है। देखिए तीसरा चक्कर भी चालू हो चुका है।
बहुत सारी जगह तो ऑनलाइन रिजल्ट निकालते हैं और कुछ जगह तो तुरंत आधे घंटे, एक घंटे बाद, दो घंटे बाद ही चिपका देते हैं बाहर स्लिप। लेकिन कुछ सेंटर ऐसे हैं जिनमें ऑनलाइन देते हैं कि आप जाइए साइट पे देखिएगा अपना रिजल्ट। तीसरा चक्कर पूरा हो रहा है कुछ ही देर में, पर चक्कर मत भूलिएगा आप। देखिए ये बच्चा देखिए रुक गया, ऐसे ऐसे जो रुक जाते हैं वही फेल हो जाते हैं। लेकिन जिनके अंदर स्टेमिना है, जिन्होंने प्रैक्टिस की है, एक से दो महीने प्रैक्टिस की है, अच्छे से दौड़े हैं, वो कभी फेल नहीं हो सकते हैं। पूरा देखते रहिएगा। चौथा चक्कर भी स्टार्ट हो चुका है। फिनिशिंग पे कितना बच्चा रुक रहा है आपको पूरा दिखाएंगे हम अभी, क्योंकि ये लाइव वीडियो है आपको जो कि प्रयागराज से दिखाया जा रहा है। ऐसे हम कोशिश कर रहे हैं कि चार पांच जगह की वीडियो अगर हमको मिलते हैं तो हम अपने चैनल पे ज़रूर डाल देंगे। बाकी किसी भी तरीके का आपको अपडेट चाहिए तो आप हमें कमेंट करिएगा। मैं क्योंकि हमारे यहाँ एकेडमी पे हर जगह का बच्चा है और हर जगह का बच्चा क्वालिफाई करके आ रहा है, तो हमारे पास सभी जगह की डिटेल पता है कि कहाँ पर कैसा क्या है। अगर आपको किसी भी तरीके की कोई भी जानकारी चाहिए तो आप हमारे चैनल पर कमेंट करिएगा, हम आपको वो पूरी विस्तृत आपको जानकारी दे देंगे। और ये चौथा चक्कर, ये लास्ट वाला बच्चा आप देख रहे होंगे पूरा करता हुआ, और ये पूरा हो गया। चिप देखिए डबल पड़ी हुई है, ये देखिए रुक गए आके, और चौथा चक्कर फिनिश हो गया। ये देखिए सारा बच्चा अंदर होता हुआ, और ये जो पीछे चल रहे हैं ये अब चौथा चक्कर इनका जा रहा है। तो जो इस तरह पूरा पूरा बताइए, एक चक्कर का अगर गैप रखेंगे तो फिर आप कहाँ से पास हो पाएंगे। ये देखिए पूरा बैच लगभग पास होता हुआ दिखाई दे रहा है। इस सभी बच्चे देखिए अंदर आते हुए, और अभी पीछे ये अगर आ जाएंगे तो ये भी पास हो जाएंगे, क्योंकि ये फास्ट बच्चा आया था। पीछे के मुश्किल से मुश्किल दस बारह बच्चा ही होगा जो सही टाइम पे नहीं आ पाएगा।